हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि poco c50 phone को आप लोग कैसे रिस्टार्ट कर सकते हो विदाउट इस power button पे क्लिक किए। अगर आपके फ़ोन में ये power button गाइस ख़राब हो गया या power button काम नहीं कर रहा है तो आप, आप लोग अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कैसे करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जनरल में आप लोग ये वाला जो सेकेंड वाला ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी मेनू का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का, तो इसको हमें ऑन करना होगा। तो ऑन करने के लिए हम सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नीचे अलाउ का ऑप्शन आएगा, अलाउ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देख सकते हैं ओके का ऑप्शन आया है, ओके पे भी हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर जो ये ऑप्शन है ये ऑन हो गया है, तो अभी हम सीधा बैक चले जाएंगे। तो इस ऑप्शन को हमने ऑन कर दिया गाइस, लेकिन इसको यूज़ कैसे करेंगे? यूज़ करने के लिए जो हमारा नीचे बटन्स है, बटन्स के साइड में आप लोग देख सकते हैं और एक एक्स्ट्रा बटन ऐड हो गया है। तो यही है गाइस एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट मेनू, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक पावर का ऑप्शन आया है, पावर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं रीस्टार्ट का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर से आप लोग रीस्टार्ट कर सकते हो अपने फ़ोन को। तो ऐसे करके जो आप लोग अपने poco c50 phone को रीस्टार्ट कर सकते हो विदाउट इस power button पे क्लिक किए। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।